Welcome back to the next video. तो इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को चैलेंज करूंगा कि आप लोग अपना खुद का फंक्शन लिखें। गूगल डेवलपर टूल के अंदर आप लोगों ने इसको नहीं लिखना। यहाँ पर मैं आपको इंट्रोड्यूस कराता हूँ एक रोबोट से। यहाँ पर हम लिखते हैं karal I D E के। तो यहाँ पर आपने जाना है karal I D E. अब यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप लोगों ने सिंपल क्या करना है, ये आपके पास एक फंक्शन इन्होंने क्रिएट किया हुआ है। यहाँ पर आप लोग अपना जो भी आपका कोड आप वो यहाँ पर लिखेंगे और ये आपका रोबोट है। फर्स्ट ऑफ ऑल इसको आपने कर लेना है फाइव बाय फाइव, ताकि आप लोग इसको थोड़ा छोटा कर सकें और इसको इजीली कर सकें, क्योंकि ये हम प्रैक्टिस के लिए कर रहे हैं अभी फ़िलहाल, तो इसको आप सिंपल इस तरह कर सकते हैं। आ, अब यहाँ पर ये आपका एक रोबोट है जो कि क्या करता है, आपसे सिंपल इंस्ट्रक्शंस लेता है और उनके ऊपर ये अमल करता है। अब यहाँ पर आप जो भी कोड लिखेंगे, जैसे ही आप रन पे क्लिक करेंगे, ये क्या करेगा, उस कोड को एग्जीक्यूट कर देगा। और इसके बाद यहाँ पर ये हमारे पास रेफरेंस है। आ, ओके, ये हमारा रेफरेंस आ गया। अब रेफरेंस के अंदर क्या है, इसके अंदर वो कमांड्स हैं जो आपका जो रोबोट है वो ले सकता है। मतलब कि आप इसके अलावा कोई भी कमांड उसको देंगे वो उस पर अमल नहीं करेगा। यहाँ पर इन्होंने कुछ कमांड्स लिखी, यहाँ पर ये कुछ बेसिक कमांड्स हैं जिनको आप यूज़ करेंगे और हम इस वीडियो के अंदर यूज़ करेंगे इन कमांड्स को। तो देख लेते हैं। ओके, अब मैं चाहता हूँ कि मैं इसको मूव कराऊँ, तो यहाँ पर सबसे पहले मैं इसको करता हूँ मूव। ओके, मूव, और यहाँ पर हम सेमीकोलन लगाते हैं, इसको मैं रन करता हूँ। ओके, ये देखिए, जैसे ही मैंने मूव लिखा तो इसने यहाँ पर मूव किया, नेक्स्ट स्टेप पे ये आ गया। ठीक है, अगर इसी तरह मैं इसको यहाँ से करूँ कॉपी और पेस्ट, पे, ओके पेस्ट। अब यहाँ से मैं इसको अगर रीसेट करूँ, रीसेट करने के बाद मैं फिर से इसको रन करूँ तो ये देखें मैंने तीन दफ़ा मूव लिखा, ये थ्री टाइम मूव किया, पहले यहाँ पे आया, फिर यहाँ पे आया और फिर यहाँ पे आया। ठीक है, इसी तरह अगर मैं इसको फिर से रीसेट करूँ और इसको मैं यहाँ पर कहूँ, ओके, इसको मैं यहाँ पे कहता हूँ टर्न लेफ्ट। ओके, अब मैं अगर इसको रन करूँ, इसने इसका जो फेस है वो लेफ्ट को टर्न कर लिया। ठीक है, अब मैं इसको कहता हूँ कि सर्कल, अगर मैं चाहता हूँ कि ये आ, एक सर्कल ले, तो मैं सिंपल इसको यहाँ पर पेस्ट करता हूँ, पेस्ट, इसको यहाँ से हम रीसेट करते हैं और ये देखें इसने एक सर्कल लिया और वापस से आ, जो इसका फेस था वो उसी जगह पे आ गया जहाँ पे सबसे पहले था। अब अगर मैं चाहता हूँ कि ये पहले यहाँ पे आए, फिर यहाँ पे आए, फिर यहाँ पे आए और फिर यहाँ पे आए, तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, अब यहाँ पर आप लोग जितने मर्जी चाहे functions क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं फंक्शन क्रिएट करता हूँ, फंक्शन को मैं कहता हूँ गो इन सर्कल। ओके, यहाँ पर आ, ओके आ, ये मैंने नहीं देखा बाय मिस्टेक। आप लोग फंक्शन के नेम के अंदर स्पेसेस नहीं दे सकते। ओके, यहाँ पर इसको हम क्यों कर लेते हैं। ओके, अब यहाँ पर आप लोगों ने सिंपल क्या करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल मूव, और उसके बाद ओके आ, इसके बाद यहाँ पर हम लोग लिखेंगे कॉपी टर्न लेफ्ट। सबसे पहले ये मूव करेगा, फिर टर्न लेफ्ट करेगा। फिर ये इसको हम कॉपी करते हैं और यहाँ पर मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ और इसको मैं कर देता हूँ ख़त्म, और इसकी जगह यहाँ पर मैं लिखता हूँ go okay in circle. Okay, यहाँ पर मैंने अपने फंक्शन को कॉल कर दिया। अब जैसे मैं इसको रीसेट करके रन करूँगा तो ये देखें, ये एक दफ़ा ये यहाँ से यहाँ तक आ गया। अब अगर मैं इस फंक्शन को यहाँ पर दोबारा कॉल करूँ, मैं इसको यहाँ पर दोबारा कॉल करूँ और इसको मैं रीसेट करूँ, अब अगर मैं इसको रन करूँ तो ये देखें मैंने सिंपली टू टाइम्स अपने फंक्शन को कॉल किया और उसने क्या किया, ये जो मेरा फोर लाइंस का कोड था जो कि एट लाइंस का बन जाना था, उसने इसको सिंपल टू लाइंस में एग्जीक्यूट कर दिया। आप इसको जितनी मर्जी टाइम चाहें आप इसको लिख सकते हैं। अब अब यहाँ पर मैं आप लोगों को एक चैलेंज देता हूँ छोटा सा, और उस चैलेंज में क्या है कि आप लोगों ने थोड़ा सा कोड लिखना है और उस कोड की मदद से आपने ये जो आपका रोबोट है karal, इसको आपने आ, इस कॉर्नर से राइट कॉर्नर तक आपने इसको लेके जाना है इस फाइव बाय फाइव वर्ल्ड में। मतलब आपने इसको यहाँ से चेंज नहीं करना, आपने इसको यहाँ से सिंपल यहाँ तक लेके जाना है राइट कॉर्नर तक। तो सिंपल वीडियो को पॉज करें और आ, इस चैलेंज को कंप्लीट करें। और उससे पहले आप लोगों ने क्या करना है, यहाँ पर ये रेफरेंस देख लेने हैं कि आप किन किन चीज़ों को कमांड्स को आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो वीडियो को पॉज करें और चैलेंज को कंप्लीट करें। ओके, तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने इस चैलेंज को कंप्लीट कर लिया होगा। तो हम यहाँ पर इसको देख लेते हैं। अब यहाँ पर इसको कंप्लीट करने के बहुत सारे तरीके हैं, आ, ये कई तरीकों से कंप्लीट आप इसको कर सकते हैं। एक तरीका तो ये है कि आप सिंपल इसको आ, आप लिखें मूव, ओके मूव, और यहाँ पर आप मूव को कॉपी करें, कॉपी करके पेस्ट, ओके फिर पेस्ट, फिर paste, okay six seven and eight eight. और इसके बाद यहाँ पर आप लिखते हैं सिंपल टर्न लेफ्ट।
ओके, अब ये क्या करेगा, ये फोर टाइम मूव करेगा यहाँ तक, फिर टर्न लेफ्ट लेगा और फोर टाइम यहाँ तक मूव करेगा। अगर हम इसको रन करें तो ये देखें हमने सिंपल इसको यहाँ पर इस तरह कंप्लीट कर लिया। लेकिन अगर आप लेकिन अगर आप यहाँ पर नोटिस करें तो हमारा जो मूव है ये यहाँ पर रिपीट हो रहा है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं सिंपल यहाँ पर एक फंक्शन क्रिएट करता हूँ, फंक्शन, और फंक्शन को मैं नाम देता हूँ मूव फोर टाइम्स। ओके, यहाँ पर ये मैंने एक फंक्शन क्रिएट किया और इस फंक्शन के अंदर यहाँ पर मैं सिंपल क्या करता हूँ, इसको करता हूँ कॉपी और यहाँ पर मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। और इसकी जगह मैं यहाँ पर इस फंक्शन को सिंपल मूव की जगह मैं सिंपल इस फंक्शन को कॉल कर लेता हूँ। ओके, पेस्ट, और यहाँ पर भी पेस्ट। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने सिंपल उन एट लाइंस की जगह मैंने यहाँ पर टू लाइंस लिखी, मूव फोर टाइम्स, मतलब कि मैंने जो फंक्शन क्रिएट किया था मैंने उस फंक्शन को यहाँ पर कॉल कर लिया। अब अगर मैं इसको रीसेट करूँ और रन करूँ तो ये देखें ये यहाँ पर ये यहाँ से सिंपल हमारा राइट कॉर्नर तक पहुँच गया। अब ये जो आपका फंक्शन है ये आपको अलाउ करता है कि आप इसको जितनी मर्जी टाइम्स चाहें आप इसको रिपीट कर सकते हैं। आ, मतलब कि ये नहीं कि आप सिर्फ एक दफ़ा यूज़ कर सकते हैं, आप जितनी मर्जी दफ़ा चाहें आप इसको रिपीट कर सकते हैं। ठीक है, जिस तरह अगर यहाँ पर मैं इसको फिर कॉपी करूँ, यहाँ पर पेस्ट करूँ और इसको मैं फिर यहाँ से कॉपी करूँ और यहाँ पर पेस्ट करूँ। अब अगर हम इसको देखें तो यहाँ पर ये देख सकते हैं, मतलब कि आप जितनी मर्जी टाइम्स चाहें आप इसको रिपीट कर सकते हैं। और साथ ही साथ आपको आप यहाँ पर इसके थ्रू प्रॉब्लम्स भी कैच कर सकते हैं। वो किस तरह कि मतलब कि मान लो कि मेरे से गलती से यहाँ पर तीन दफ़ा मूव लिखा गया है, ठीक है। अब मैं अगर इसको रन करूँगा तो यहाँ पर ये देखें ये सिंपल यहाँ तक आया। आपको यहाँ से अंदाज़ा हो जाएगा कि आपका जो प्रॉब्लम आया है ये आपका लॉजिकल प्रॉब्लम है, ये आपका कोई सिंटैक्स एरर या कोई और एरर नहीं है, ये आपका लॉजिकल एरर है। आप देखें तो इसको हल करने के लिए आप सिंपल जाएंगे अपने फंक्शन में, आपको आइडिया होगा कि यहाँ पर मैंने थ्री टाइम्स मूव लिखा है जबकि मैंने फोर टाइम्स लिखना था। तो ये देखें सिंपल आप इसको करेंगे ये आपका करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट चीज़ है वो नेक्स्ट चीज़ हमारे पास क्या है, वो है आ, हमारी जो एक और कमांड है पुट बीपर। ठीक है, अब यहाँ पर अगर मैं लिखूँ पुट बीपर और इसको अगर अब मैं रन करूँ तो यहाँ पर ये देखें पुट बीपर से क्या कर रहा है, ये यहाँ पर एक बीपर छोड़ के ये आगे जा रहा है। ठीक है, अब यहाँ पर आप लोगों के लिए एक सिंपल सा चैलेंज है। वो चैलेंज ये है कि आप लोगों ने एक डायगोनल लाइन क्रिएट करनी है बीपर्स के थ्रू, मतलब कि एक बीपर यहाँ पर, एक बीपर यहाँ पर, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर, और इसको यहाँ से यहाँ तक आप लोगों ने लेके जाना है। और जो आपका कोड है वो आप लोगों ने इस तरीके से लिखना है कि वो जितनी कम दफ़ा रिपीट हो उतना अच्छा है, मतलब कि सबसे कम दफ़ा जितना रिपीट हो सकता है आप लोगों ने उस तरह इस कोड को लिखना है अपने। तो उसके लिए सिंपल वीडियो को पॉज करें और इस चैलेंज को कंप्लीट करने की कोशिश करें।
ओके, तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने इस चैलेंज को कंप्लीट कर लिया होगा। अगर आपसे नहीं कंप्लीट हुआ तो हम देख लेते हैं। अब यहाँ पर सबसे पहला क्या किया आप लोग सिंपल यहाँ पर आ, सबसे पहले पुट बीपर, ओके, आ, फिर आप इसको कहें मूव, ओके, फिर आप इसको कहें टर्न लेफ्ट, और फिर आप इसको कहें टर्न लेफ्ट के बाद आ, फिर मूव। ओके, तो अगर अब मैं इसको रन करूं तो ये देखें ये सिंपल यहाँ तक आया, ठीक है। अब आप सिंपल इसको अगर इस तरह आप लिखें, मैं इसको फिर से कॉपी करता हूँ, कॉपी करके फिर मैं यहाँ पर पहले मैं लिख देता हूँ टर्न राइट, ओके, इसके बाद यहाँ पर मैं इसको फिर से पेस्ट करता हूँ, कॉपी एंड पेस्ट। ओके, अगर हम इसको रन करें तो ये देखें यहाँ पर आपको इस तरह दो से तीन दफ़ा और लिखना पड़ेगा। तो इसकी जगह हम लोग सिंपल क्या करते हैं, यहाँ पर मैं इसको लिखता हूँ डायग डायगोनल बीपर। ओके, इसको हम कर देते हैं डायगोनल बीपर, और इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, मैं सिंपल इसको करता हूँ कॉपी और यहाँ पर मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ और इसको हम करते हैं डिलीट, और यहाँ पर मैं इसको कॉपी करता हूँ और इसको मैं यहाँ पर कर देता हूँ paste five times. Okay okay, अब अगर हम इसको रन करें तो ये देखें, ओके फ्रंट is blocked, तो ये हमने फोर टाइम्स करना है, इसको हम फोर टाइम्स कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ पर आ, एक बीपर हमारा मिसिंग हो रहा है, तो यहाँ पर मैं सिंपल लिख देता हूँ ओके पुट बीपर। ओके ओके, अब अगर हम इसको रन करें तो यहाँ पर ये देखें हम लोगों ने सिंपल क्या किया, हम लोगों ने सिंपल इसको यहाँ से यहाँ तक ले गए एक फंक्शन के थ्रू, जिसको हमने फोर टाइम्स कॉल किया, और उसके बाद हम लोगों ने एंड पे जो हमारा प्रॉब्लम आ रहा था लोगों ने सिंपल अलग से पुट पेपर यूज किया। तो यहाँ पर आप लोग सिंपल इस तरीके से फंक्शन क्रिएट कर सकते हैं, उनका आप यूज़ कर सकते हैं और उनके थ्रू आपका जो कोड है उसको आप काफ़ी छोटा कर सकते हैं। और बार बार आपको इसकी बजाय कि आप बार बार इतना लंबा कोड लिखें, आप सिंपल उसका एक फंक्शन क्रिएट करें और सिंपल उस फंक्शन को कॉल कर दें जहाँ जहाँ पे आपको उसकी ज़रूरत है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।